अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मैं हूं महबूब और आप देख रहे हैं टॉप थ्री यूट्यूब चैनल। तो वीडियो शुरू करने से पहले जितने भी मेरे नए आने वाले दोस्त हैं उनसे गुजारिश है कि यूट्यूब पे हमारा top three YouTube channel subscribe करें ताकि हमारी आने वाली लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारा वीडियो बनाने का मकसद ये है कि पाकिस्तान में जो लोग डंकी लगाते हैं उनकी ज़िंदगी कैसे गुज़रती है। मैंने बहुत सर्च किया इंटरनेट पे, हमारे कुछ दोस्त थे जिन्होंने डंकी लगाई थी, उनके साथ हमारा राब्ता हुआ और उनसे ये जाना कि कभी भी आप जो डंकी लगा के ये पाकिस्तान से ना जाएं, क्योंकि डंकी लगाने के पाकिस्तान से मुख्तलिफ़ जगह से जो रास्ते हैं उन्होंने बताया है कि कैसे कैसे लोग जाते हैं डंकी लगा के और क्या क्या उनके साथ होता है। और बहुत से जो लोग होते हैं वो मेरे ख़्याल में उधर पहुंच पाते भी नहीं हैं, क्योंकि आपको पता है कि एक मुल्क मुल्क से हो के दूसरे मुल्क में जाना और दूसरे तीसरे में, क्योंकि ज़्यादातर लोग इटालिया में जाते हैं। इटालिया तक पहुंचने के लिए आपको सबसे पहले पाकिस्तान से जो डंकी डंकर होते हैं आपको बलूचिस्तान लेके जाते हैं और बलूचिस्तान बलूचिस्तान के बाद बलूचिस्तान के बाद आपको जो होता है Iran में दाखिल हो जाते हैं। Iran के Iran में दाखिल होने के बाद Iran में आप Iran का एक शहर है कुम शहर है मेरे ख्याल में, कुम में कुम में चले जाते हैं। कुम से होकर फिर जो तुर्की और Iran का बॉर्डर है उधर चले जाते हैं। तुर्की तक पहुँचने जो तुर्की तक जो पहुँच जाते हैं वो मेरे ख्याल में यूरोप तक पहुँच जाते हैं। और तुर्की और यूरोप में फ़र्क नहीं है, फ़र्क सिर्फ इतना है क्योंकि तो तुर्की का बॉर्डर है वो बिल्कुल यूरोपीय यूनियन के एक यूरोपीय यूनियन की कंट्री है ग्रीस, ग्रीस के साथ लगता है। और ग्रीस में पहुंचने तक आपको मेरे ख़्याल में दो तीन माह लग जाते हैं और ये दो तीन माह होते हैं ये मुख्तलिफ ये बहुत टफ होते हैं। और मेरी वीडियो बनाने का मकसद है कि कभी भी आप डंकी लगा के ना जाएं, क्योंकि जब डंकी लगा के आप जाएंगे ना, डंकी में आपको एक तो जान का ख़तरा होगा, दूसरा जैसे सुनने में आया है और वीडियो हमने काफ़ी वीडियो नेट पे देखी हैं, जो डंकी लगा के जाते हैं ये मेरे ख़्याल में बहुत मुश्किल से ही पहुंचते हैं तुर्की में। तुर्की से आगे इनका जो सफ़र शुरू होता है वो टफ सफ़र होता है, क्योंकि तुर्की से ग्रीस तक जाने में इतनी मुश्किल नहीं होती मेरे ख़्याल में, क्योंकि तुर्की और ग्रीस के दरमियान एक नहर होती है, वो आपको क्रॉस करना होती है। अभी तो वहाँ पे इतनी सख्त सिक्योरिटी है, क्योंकि ग्रीस जो है यूरोपीय यूनियन का एक मुल्क है और यूरोपियन यूनियन का इत्तेहादी है, वो यूरोप में आता है ना। और तुर्की ने भी बॉर्डर खोले थे और जो ग्रीस थी, ग्रीस को दूसरे मुल्कों मुल्कों की तरफ से फंडिंग होती है, क्योंकि तुर्क ग्रीस को रोकना होता है अवाम को। ज़्यादा अवाम जाती है तो ग्रीस में जब पहुंच जाती है तो मेरे ख्याल में यूरोप में पहुंच जाती है ना। और ग्रीस में पहुंचने के बाद आगे उनके लिए आसान होता है किसी यूरोपीय कंट्री में जाने के लिए। और मेरा तो आपको यही मशवरा है कि अभी ग्रीस का जो बॉर्डर है वो बिल्कुल सील हो चुका है। वहाँ पे तकरीबन आठ दस मुल्कों की जो फ़ौज होती है वो पहुँची हुई है, वो हेलीकॉप्टर की मदद भी ले रहे हैं। और मेरा वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ ये था कि आप कभी भी डंकी लगा के पाकिस्तान से तुर्की, इटालिया, ग्रीस कभी भी ना जाएं। यार आपको जाना ही है तो आप ऐसा करें, अप्लाई कर देना। आप पहले ऐसे तो नहीं है कि आप पहली बार अप्लाई करो और यूरोप में चले जाओ। यूरोप में जाने से बेहतर आप ऐसा है ऐसा है कि आजकल दुबई, सऊदीया, कतर इसके वीज़े आसानी से मिल जाते हैं। ये रावलपिंडी में कुछ एजेंसी वगैरह हैं, आप किसी से राब्ता दोस्त से कर लें और एजेंसी वगैरह हैं, अच्छे वीज़े मिल जाते हैं। आप जाएं, काम करें, कुछ कुछ दिन गुजारें, फिर उसके बाद आप अप्लाई करके फिर चले जाएं ना, बाई एयर जाएं, कभी भी डंकी लगा के मत जाएं। क्योंकि डंकी में आप अगर किसी किसी कंट्री के बॉर्डर से गुज़र रहे हैं, वहाँ पे फायरिंग हो जाती है, आपको गोली लग गई, अल्लाह ना करे आपकी जान चली जाई, उस कंट्री वाले ज़िम्मेदार नहीं होंगे, क्योंकि आप उस कंट्री में इलीगल नहीं जा रहे ना, लीगल जा रहे हैं। और सबसे मुश्किल घड़ी उस वक्त होती है जब आप घर वालों से दूर होते हैं। और हमने कितनी वीडियो देखी है कि लोग चले जाते हैं, वो बार बार कह रहे होते हैं कि डंकी ना लगाएं। हमारा वीडियो बनाने का मकसद ये था कि आप डंकी लगा के कभी भी ना जाएं। और डंकी जो लगाने वाले होते हैं उनसे पूछें, वो मेरे ख्याल में वापस आते हैं ना, वो यही कहते हैं कि खुदा रा डंकी ना लगाएं। क्योंकि जो डंकर होते हैं, डंकर को डंकर आपको बोलता है, मेरे ख्याल में हमने दोस्तों की वीडियो देखी है काफ़ी, और मेरा नेट पे सर्चिंग जो टॉप ट्रेंड में सर्च रहा है वो यही रहा है कि डंकी लगाने की वजह से जो अमवात हुई हैं वो मेरे ख्याल में सबसे ज़्यादा पाकिस्तानी की हुई हैं। क्योंकि हमारा पाकिस्तान है जो, इसकी ज़्यादातर लोगों का मकसद यही होता है कि हम जाएं बाहर जाके पैसा कमाएं। यार बाहर जाके पैसा कमाने में हर्ज नहीं है, आप जाएं, आप बाई एयर जाएंगे तो आपके लिए आसानी होगी, आपके घर वालों के लिए भी आसानी होगी। अगर कोई आदमी चला जाता है, उसको वो घर का इकलौता वारिस भी है घर का, जैसा कहें कि उसके घर में और कोई उसके अलावा नहीं है जो घर वालों की मदद कर सके। अगर वो भी अपनी जान को ख़तरे में डाल के डंकी लगा के जाएगा तो फिर खुदा ना करे उसके साथ कुछ हो गया डंकी लगाते वक्त। किसी, आपको पता है जो ईरानी होते हैं कुछ तो अच्छे होते हैं, बहरहाल ज़्यादा अच्छी नहीं होती जी। और जो तुर्किश होते हैं, तुर्किश अच्छे तो होते हैं, बहरहाल ये तो नहीं है कि आपको आप आपको पता है आप एक जगह से दूसरी जगह अगर पाकिस्तान में भी मूव करें ना, आपको अलग अलग किस्म के लोग मिलते हैं। ये तो आप किसी दूसरी कंट्री में बग़ैर वीज़े के जा रहे हैं, डंकी लगा के जा रहे हैं, और आपके साथ क्या हो सकता है। मेरा वीडियो बनाने का मकसद ये था कि आप डंकी लगा के कभी भी ना जाएं। आप जा आपने जाना है तो अबू ज़ाबी, कतर, मलेशिया वगैरह के वीज़े आजकल आसानी से मिल जाते हैं और दुबई दुबई के वीज़े भी मिल जाते हैं। आप ऐसा करें इधर चले जाएं, इधर जाके काम करें, फिर उसके बाद उसके बाद आप बाई एयर जाएं। तुर्की जाना है, इटालिया जाना है, अभी तो बॉर्डर सील हो गए हैं। खुदा रा पाकिस्तानी जो मेरी वीडियो सुन रहे हैं, वीडियो को शेयर करें ताकि हमारे जो दोस्त हैं उनकी जानें बच सकें। जो भी जा रहा है इटली वगैरह जा रहा है, Iran ने बॉर्डर सील कर दिया है, जो जाएगा हंड्रेड परसेंट उसकी बचने के चांसेस नहीं हैं। और जो बच गया वो जो ईरानी वगैरह होते हैं, ये ब्लैक मेलर होते हैं, ये पकड़ लेते हैं, फिर तावान मांगते हैं घर वालों से। और आपको पता है जो लोग जा रहे होते हैं एक लाख रुपए दे के जा रहे होते हैं, ये तावान मांग लें आपके घर वालों से पाँच लाख, आप पाँच लाख दस लाख मांग लें। आपको पता है कि आजकल गुर्बत ही इतनी हो गई है पाकिस्तान में कि लोग ढूंढते रहते हैं तरीके कि हमने अमीर होना है। यार ये तो नहीं है कि आपने अमीर होना है तो अपनी ज़िंदगी को भी ख़त्म कर दें। जब तक ज़िंदा रहेंगे कुछ न कुछ तो आप कर पाएंगे ना। जब आप रहेंगी ना तो घर वालों का क्या होगा। तो मेरा वीडियो बनाने का मकसद ये था कि आप कभी भी डंकी लगा के ना जाएं। अगर जाना ही है तो एयर जाएं, डंकी लगा के मत जाएं, क्योंकि कितने जो दोस्त थे हमारे गए और उनकी जो जानें ऐसी डंकी की राहों पे ये जानें कुर्बान हो गई। और ये जानें कुर्बान ऐसे होते हैं घर वालों के लिए होते हैं, और घर वालों के लिए अच्छा वो दिन होता है कि जो आप ज़िंदा भी रहें, घर वालों को खुश रखें, और अपने आप में इतनी आप में होनी चाहिए कि आप घर वालों को भी खुश रखें और सभी खुश रहें। और मेरा वीडियो बनाने का मकसद यही था, कभी भी डंकी लगा के मत जाएँ। तब तक अगर मेरी वीडियो ये आपको अच्छी लगे तो लाइक करें। न्यू वीडियो में मिलते हैं, तब तक अपने दोस्त मोहम्मद महबूब को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।